हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल स्वास्थ्य एजुकेटर में। आज हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं कन्नौज का शासक यशोवर्मन के बारे में। किसके बारे में पढ़ाने जा रहे हैं? कन्नौज के शासक यशोवर्मन के बारे में। तो दोस्तों देरी न करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कन्नौज का शासक यशोवर्मन एक महत्वाकांक्षी एवं शक्तिशाली शासक था। कन्नौज के वंश एवं प्रारंभिक जीवन के विषय में हमें कुछ भी ज्ञात नहीं है। उसके नाम के अंत में वर्मन शब्द जुड़ा देखकर कुछ विद्वान उसे मौखरी शासक बताते हैं, पर इस पर बताते हैं इस विषय पर भी इस विषय पर भी हम निश्चित रूप से कुछ कह भी नहीं सकते हैं। तो दोस्तों पक्का नहीं है कि ये वर्मन शब्द जोड़ा देखकर विद्वान अनुमान लगाते हैं कि ये मौखरी शासक था, परंतु इसको निश्चित रूप से नहीं कहा सकता है कि मौखरी वंश से संबंधित था या नहीं था। इसका कोई प्रत्यक्ष ठोस सबूत नहीं प्राप्त हुआ है। कन्नौज के शासक यशोवर्मन के इतिहास का सर्व सर्वप्रमुख स्रोत क्या है? तो सर्वप्रमुख स्रोत दरबारी कवि वाक्पति के गौड़वहो नामक प्राकृत भाषा का एक लिखित काव्य है। इस काव्य से हमें यशोवर्मन के शासन काल घटनाओं के विषय में जानकारी मिलती है। गौड़वहो यशोवर्मन के सैनिक अभियान का विवरण इस प्रकार प्रस्तुत करता है। तो दोस्तों देखते हैं क्या प्रस्तुत करता है। गौड़वहो कहते हैं कि एक वर्षा ऋतु के अंत में वह अपनी सेना के साथ विजय के लिए निकला। वह कौन? यशोवर्मन निकला, जो सोन घाटी से होता हुआ विंध्य पर्वत की ओर गया। विंध्य पर्वत में विंध्यवासिनी देवी को प्रसन्न करके उनकी पूजा करी। उसके बाद वो मगध की ओर बढ़ा। मगध की ओर बढ़ा तो उसने मगध के राजा को मार दिया। उसके बाद वो बंग देश की ओर बढ़ा तो बंग लोगों ने डर के उसकी अधीनता स्वीकार कर ली। उसके बाद वो दक्षिण की ओर बढ़ा तो दक्षिण के राजा को उसने परास्त किया और दक्षिण पर विजय प्राप्त की। फिर मलयगिरी पर्वत को पार करके पारसिक पारसिकों को युद्ध में हरा दिया। पारसिकों के से उसका युद्ध हुआ, फिर उसने उस पारसिकों को भी युद्ध में हरा दिया। फिर पश्चिम घाट के दुर्गम के क्षेत्र में कर उसे प्राप्त हुआ। पश्चिम घाट में दुर्गम क्षेत्र में उसे कर प्राप्त होने लगा। उसके बाद वह नर्मदा नदी के तट को पार करके समुद्र तट से होता हुआ मरुदेश राजस्थानी रेगिस्तान से होता हुआ श्रीकंठ पहुंचा। वहां से फिर उसने कुरुक्षेत्र होते हुए अयोध्या गया। अयोध्या से उसके बाद मदरचल पर्वत के निवासियों ने उसकी संप्रभुता स्वीकार कर ली। जब अयोध्या से होता हुआ जा रहा था तो मदरचल पर्वत पड़ा, जिसके निवासियों ने उसकी संप्रभुता स्वीकार कर ली थी। फिर उसके बाद वो हिमालय संपूर्णता स्वीकार कर ली। उसके बाद वो हिमालय की ओर बढ़ा, जहाँ हिमालय क्षेत्र पर भी उसने विजय प्राप्त कर ली। तो इस प्रकार संसार को जीतता हुआ वह अपनी राजधानी कन्नौज वापस लौट आया। कौन वह? यशोवर्मन। तो दोस्तों आगे की तरफ बढ़ते हैं। गौड़ वहो का उपयुक्त विवरण कहाँ तक सही है या नहीं कहा जा सकता है। कौन सा विवरण? जो मैंने बताया कि सोन घाटी से होते हुए विंध्य पर्वत गया, वो किसका विवरण है? गौड़ वहो का। तो ये जो विवरण है कहाँ तक सही है इसको या कहाँ नहीं जा सकता है। आगे पढ़ते हैं। नालंदा से प्राप्त एक लेख में उसकी पूर्वी विजय की पुष्टि हो जाती है। इसमें उसे सार्वभौम शासक कहा गया है। इससे मगध तथा गौड़ पर यशोवर्मन का अधिकार प्रमाणित होता है। नालंदा से एक यशोवर्मन शासक का एक लेख प्राप्त हुआ है जिसमें उसे सार्वभौम शासक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सार्वभौम शासक कहा जाता है। दोस्तों आगे की ओर बढ़ते हैं। यशोवर्मन के समय में हुई चाओ नामक चीनी यात्री आता था। कौन सा? हुई चाओ नामक चीनी यात्री कन्नौज आया था। तो दोस्तों आपसे यह एमसीक्यू रूप में पूछा जा सकता है कि यशोवर्मन के समय में कौन चीनी यात्री आया था, तो आप बोलेंगे कि हुई चाओ नामक चीनी यात्री कन्नौज आया था। तो एमसीक्यू की वीडियो तो हम बनाएंगे, लेकिन आपको पहले से ही बता दे रहे हैं। हुई चाओ के अनुसार देखते हैं हुई चाओ ने क्या लिखा है। यशोवर्मन ने पंजाब के कुछ भागों को जीतकर अपने साम्राज्य में मिला लिया था। हुई चाओ ने लिखा है, जब वो आया होगा घूमने के लिए तो उसने लिखा है कि यशोवर्मन ने पंजाब के कुछ भागों को जीतकर अपने राज्य में मिला लिया था। आगे पढ़ते हैं। यशोवर्मन ने 731 ईस्वी में पूटासिन, पूटासिन बुद्धसेन नामक अपने मंत्री चीनी शासक के दरबार में भेजा था। यशोवर्मन ने 731 ईस्वी में पूटासिन नामक बुद्धसेन जो एक था उसे अपने मंत्री को चीनी शासक के दरबार में भेजा था। किस लिए भेजा था? सैन्य सहायता के लिए उसने दरबार में भेजा था। किस लिए? सैन्य सहायता के लिए। आगे बढ़ते हैं। चीनी विवरणों में यशोवर्मन को इस फोमो कहा गया है। क्या कहा गया है? इस फोमो कहा गया है, जो मध्य देश का राजा था। चीनी विवरण जो मिलता है उसमें यशोवर्मन को इस फोमो कहा गया है, लिखा गया है कि जो मध्य देश का राजा था। अब आगे बढ़ते हैं। कश्मीर नरेश मुक-, ललित मुक्ता पीड़, जिसने 736 ईस्वी में अपना एक दूत मंडल भेजा था और वो दूत मंडल भेजा था और जिसमें यशोवर्मन का उल्लेख उसने अपने एक मित्र के रूप में वो करता है। दूत मंडल उसका उल्लेख करता है, एक मित्र के रूप में करता है कश्मीर नरेश।
तो इससे पता चलता है कि कश्मीर नरेश मुक्तापीड़ और यशोवर्मन के जो संबंध थे वो मैत्रीपूर्वक थे। तो क्या थे, क्योंकि इन लोग ये दोनों क्या करना चाहते थे, अरबों, अरब थे जो, इन्होंने सिंध पर तो विजय प्राप्त कर ली थी, लेकिन अरब लोग सिंधु पर विजय नहीं प्राप्त करने देते। तो दोनों ने क्या किया, अरबों के विरुद्ध संयुक्त मोर्चा तैयार किया, परंतु शीघ्र ही इन दोनों के संबंध बिगड़ गए। किन दोनों के बताइए, किन दोनों के संबंध बिगड़ गए? तो कश्मीर नरेश मुक्तापीड़ के और यशोवर्मन के संबंध बिगड़ गए। और कल्हण की राजतरंगिणी से हमें क्या पता चलता है? तो कल्हण की राजतरंगिणी से ये पता चलता है कि दोनों शासकों के बीच पारस्परिक संघर्ष हुआ। अब ये किससे पता चल रहा है? कल्हण की राजतरंगिणी से पता चल रहा है। कौन सा शासक? तो कश्मीर नरेश मुक्तापीड़ और यशोवर्मन के बीच पारस्परिक संघर्ष हुआ। और युद्ध में कौन हारा? तो जब संघर्ष हुआ तो युद्ध में यशोवर्मन जो है बुरी तरह पराजित हो गए। देख लगता ही नहीं कश्मीर नरेश ललिता मुक्तापीड़ नाम से ही लगता है कि यशोवर्मन पराजित हुआ होगा। युद्ध में यशोवर्मन बुरी तरह पराजित हुआ। यशोवर्मन ने संभवतः 700 ईस्वी से 740 ईस्वी तक कन्नौज का कन्नौज में शासन किया। यशोवर्मन ने संभवतः 700 ईस्वी से 740 तक शासन किया। संस्कृत के महान नाटककार भवभूति यशोवर्मन के दरबार में निवास करते थे। समझिए, संस्कृत के महान नाटककार भवभूति जो थे यशोवर्मन के दरबार में निवास करते थे। हर पॉइंट को नोट नोट करते चलिए ताकि आपके लिए बहुत काम आएंगे। अगर आप पेपर आने वाले हैं तो ध्यान से पढ़िए और टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को बहुत ध्यान से देखें। और भवभूति जो थे, जो यशोवर्मन के दरबार में निवास करते थे, उनके तीन प्रसिद्ध नाटक ग्रंथ थे। मालती माधव थे, उत्तर रामचरित थे, महावीर चरित थे। तो मालती माधव जो था वो मालती माधव दस अंकों का नाटक है, जिसमें मालती माधव तथा मालती की प्रणय कथा वर्णित है। उत्तर रामचरित में उत्तर रामचरित में सात अंक का नाटक है, इसमें रामायण के उत्तरकांड कांड की कथा है। महाचरित में के सात अंकों में राम के विवाह से राज अभिषेक तक की कथा है। अब भवभूति जो थे करुण रस के आचार्य माने जाते। तो दोस्तों आपसे पूछा जा सकता है करुण रस के आचार्य कौन माने जाते थे यशोवर्मन के समय में? तो भवभूति माने जाते थे। यशोवर्मन जो था शैव मत अनुयायी था, शिव भगवान को मानता था। आगे पढ़ते हैं, जैन ग्रंथों में यशोवर्मन के पुत्र का नाम मिलता है। क्या मिलता है? आमराज। पुत्र का नाम क्या मिलता है? आमराज मिलता है। तो दोस्तों नाम को जो तो नाम को ध्यान पूर्वक याद रखिए, क्योंकि ये जो एमसीक्यू अगर आपके पेपर होते हैं तो आपके लिए ये ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। आमराज नाम मिलता है जिसने उसके बाद कन्नौज और ग्वालियर पर शासन किया। किसके बाद? हर किसके बाद? यशोवर्मन के बाद कन्नौज और ग्वालियर पर शासन किया। जैन ग्रंथों में ये मिलता है।
यशोवर्मन के पुत्र का नाम आमरज मिलता है। आगे कर बढ़ता वर्तमान स्थिति में हम यशोवर्मन के उत्तराधिकारियों के विषय में निश्चित रूप से कुछ भी नहीं कह सकते हैं। हाँ, आगे तो कोई भी लेख या कुछ प्राप्त नहीं हुआ तो उसके उत्तराधिकारी को से विषय से हम लोग बहुत पूरी तरह से वंचित हैं। उसके पश्चात हम कन्नौज में आयुध नामधारी राजाओं को शासन करता हुआ पाते हैं। इसमें कौन है? वज्रा वज्रायुध है, इंद्रायुध है तथा चक्रायुध के नाम मिलते हैं। जो ये तीनों शासक थे ना दोस्तों, ये बहुत निर्बल शासक थे। तो दोस्तों इस प्रकार जो था कन्नौज का जो शासक, कन्नौज का राज थोड़ा उथल पुथल हो गया था, छिन्न भिन्न हो गया था। उस पर तरह तरह की शक्तियां अपना आक्रमण बनाने की कोशिश कर रही थी। तो तीन तरह की इसके बाद शक्तियां आई थी, उसके बारे में हम आपको आगे पढ़ाएंगे। तो दोस्तों जो कन्नौज का शासक यशोवर्मन था, उसकी आपकी मैंने आपको मैंने पूरी जानकारी प्राप्त कर दी है। तो दोस्तों अगर हम, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल स्वास्तिक एजुकेटर को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और शेयर करना में कभी कंजूसी मत करिएगा। तो दोस्तों thanks for watching my video. नमस्कार।